राम के लिए लगेंगे स्वर्ण जड़ित दरवाजे, लोगों के लिए अयोध्या में की जाएगी विशेष व्यवस्था। 22 जनवरी से पहले ही बदल दी जाएगी पूरी अयोध्या की अवस्था, किसी को कोई ना हो दिक्कत, इस बात का रखा जाएगा विशेष ध्यान। हमारे साथ समझिए स्वर्ण जड़ित दरवाजे कैसे बढ़ाएंगे रामनगरी की शान। ram mandir के लिए विशेष दरवाजे की व्यवस्था की गई है। ये दरवाजा सोने का बना हुआ है। आज इसी दरवाजे की चर्चा से पूरा भारत गुलजार है। आज हम आपको इसी दरवाजे के बारे में सिलसिलेवार तरीके से बताने जा रहे हैं। लोगों के बीच इस दरवाजे की चर्चा इतनी सुर्खियों में क्यों हो रही है, इन सभी प्रश्नों के उत्तर हम आपको बताने जा रहे हैं। जैसा कि अयोध्या में 22 जनवरी को ram mandir की भव्य प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होने वाला है। इस कार्यक्रम में हर चीज भव्य और अलग रहने वाली है। मंदिर की भव्य निर्माण को तो आपने देख ही लिया होगा, अब यहाँ लग रहे सोने के दरवाजों को भी देख लीजिए। मंदिर में सोने का पहला दरवाजा लगाया जा चुका है। वहीं अगले दिनों में यहाँ सोने के तेरह और दरवाजों को लगाया जाना तय किया गया है। यहाँ अब फिलहाल गर्भगृह के मुख्य द्वारों की पूजा हो गई है, तो वहीं गर्भगृह के दोनों ओर लगने वाले दरवाजों पर काम जारी है। मंदिर निर्माण स्थल के आसपास बने कार्यशाला में इन दरवाजों को देखा जा सकता है। दरवाजे पर हाथी, कमल दल, झरोखे जैसे डिजाइन इसको और सुंदरता दे रहे हैं। तो वहीं इन दरवाजों को लेकर मिली जानकारी के अनुसार हैदराबाद की सौ साल पुरानी कंपनी अनुराधा टिम्बर ram mandir के लकड़ी के दरवाजे को तैयार कर रही है। यहाँ बेहद खास बात यह है कि ये दरवाजे अयोध्या में अस्थायी वर्कशॉप में बनकर तैयार किए जा रहे हैं। दरवाजों पर नागर शैली के निर्माण की झलक भी साफ दिखाई दे रही है। मंदिर के दरवाजे पर सोने की परत चढ़ी जा रही है ताकि ये चमकदार दिखे। तो वहीं दरवाजों की वर्कशॉप में काम कर रहे शेखर दास ने मीडिया से बातचीत के दौरान बताया कि दरवाजों की डिजाइन में इस बात का खास ध्यान रखा गया है कि भव्यता की झलक इनमें दिखे। साथ ही हिंदू धर्म में जो शुभता के प्रतीक माने जाते हैं उन चिन्हों को भी इन दरवाजों पर उकेरा गया है। लकड़ी के दरवाजों पर नक्काशी के लिए तमिलनाडु के कारीगर रात दिन अयोध्या में काम कर रहे हैं। तो वहीं राम की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में आठ हजार से ज्यादा मेहमान देश विदेश से आने की संभावना है। इसके लिए अयोध्या एयरपोर्ट पर काफी दबाव रहेगा। कमर्शियल फ्लाइट के अलावा करीब 40 चार्टर्ड प्लेन उतारने की इजाजत मांगी जा रही है। फिलहाल रामनगरी में लगने वाले स्वर्ण जड़ित दरवाजों की चर्चा इस समय विश्व के कोने कोने में हो रही है। इतना ही नहीं, रामनगरी में लगने वाली अन्य वस्तुएं भी इतनी अलौकिक हैं कि भारत क्या पूरा विश्व उन वस्तुओं की तारीफ किए बिना नहीं थक रहा है। राम को सजाने संवारने के लिए विश्व के कोने कोने से राम भक्त अपनी इच्छा अनुसार वस्तुएं भेंट कर रहे हैं। यहाँ अभी से तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। यहाँ आया कौन सा अतिथि कहाँ ठहरेगा, यहाँ पर शांति व्यवस्था कैसे बहाल रखनी है, इन सभी को लेकर यहाँ का प्रशासन अभी से तत्पर है। ऐसा अनुमान है कि आने वाले 22 जनवरी को राम जी के दर्शन के लिए विदेशों से भी राम भक्त भारत आ सकते हैं। यहाँ पर विशेष रूप से भारत के प्रधानमंत्री व यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उपस्थित रहेंगे। साथ ही उत्तर प्रदेश के आला अधिकारियों को यहाँ की सुरक्षा व्यवस्था की कमान सौंपी जाएगी। वैसे फिलहाल आपको हमारी ये खबर कैसी लगी, अपनी राय हमारे साथ लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.